डॉक्मेंट अपडेट का अब यह चीज बहुत दिनों से चल रही है और लोग इसको जो है नजर अंदाज कर रहे हैं फ्रेंट लेकिन आपको यह गलती नहीं करनी है करनी आपको अधार काड में डॉक्मेंट को क Crispy करना इसके बारी मारत समय लिजिए क्योंकि जब अपने आधार काड में हम बनाया इसके बाद 14 जून हुआ इसके बाद 14 सिटम्बर हुआ और अभी के समय में 14 दिसंबर इसकी लास डेट है अब इसके बाद हो सकते है इसकी date बढ़े ही या ना बढ़े ही तो आपको जो है इससी date के अंदर जो है अपने document को update कर लेना है पहले pen card भी देखिए अधार से link होता था तो लोगों नहीं करा है लेकिन अभी के समय में जो है pen card से अधार कूल link कराने का जो है suspend भी हो सकता है अगर suspend ना भी हो उसमें आपको payment भी देना पड़ सकता है तो आपको जो है इसी समय के अंदर जो अपने document को update कर लेना है तो फ्रेंट किस तरह से document को update करना है आज किस वीडियो में complete देखने वाले हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सो फ्रेंट आप देख सकते हैं हम जो है अधार की official site पर आ चुके हैं तो आपको जो है इस site पर आने के लिए अपने browser में type करना है myadhar.uidai.gov.in या फिर हमें जो इसका direct link आपको वीडियो के description में दे दूँगा आप जब वहाँ पर click करेंगे तब भी आप जो इस portal पर आ जाएंगे आपके अधार काट की कोई भी service को आपको use करना है या access करना अधार काट को तो आप इस वाले website से कर सकते हैं अब देखिए यहाँ पर आने के बाद आपको सारी services मिल जाएंगे यहाँ देखिए आप नए अपना अधार काट डाउलोड कर सकते हैं वर्चुल आईडी जैनेरेट कर सकते हैं लॉक या ऑनलाग कर सकते हैं आपके अधार काट से कौन आपका bank account link का आप यहाँ से उसको च चल रही है और लोग इसको जो है नजर अंदाज कर रहे हैं फ्रेंड लेकिन आपको यह गलती नहीं करनी है अब देखिए डॉक्मेंट अपडेट है क्या डॉक्मेंट अपडेट जैसे कि देखिए इसमें सिंपल से बताएगा click here to upload your proof of identity and proof of address यानि कि आपको अपने अधार कार्ड में एक ID proof और एक address proof के तौर पे document को update करना यानि कि upload करना है अब एक क्यों करना है इसको करने का सबसे बड़ा reason friend यह है कि आपका अधार कार्ड अगर 10 साल या 10 साल से ज्यादा पुराना हो चुका है क्योंकि आपको भी पता होगा कि जब नया नया enrollment हो रहा था हम अध इसी details को check करने के लिए कि हमारे अधार पे जो हमारा नाम है जो हमारा address है जो हमारा father name है उसको हमें verify करना है तो आपके पास ऐसा और कौन सा document है जिसको आप जो अपने इस अधार कार्ड के document में दे सकते हैं जैसे कि अगर हमारे अधार कार्ड में हमारा यह पता है हमारा ओ पता हमारे किसी और document में होना चाहिए और उसी document को हम इसमें upload करेंगे तब हमारा अधार काड चेक किया जाएगे कि हाँ इसके भी अलावा हमारे पास एक और document है जिसके वजह से हम जो है इसको enrollment कराए हैं और ID proof में भी वही हाल है कि आपके नाम जैसे आपके आधार कार्ड म तरह का option आएगा upload document in support of identity and address last date यहां पर दिया है free up cost है अफिरें click to submit वाले बटन पर आप क्लिक करेंगे तब भी हो जाएगा लेकिन इसको update करने के लिए आप क्या करेंगे देखिए उस पर आप क्लिक करेंगे यहां पर अपना आधार नमबर आप डालेंगे capture code इसमें फिल करेंगे send OTP पर क्लिक करेंगे आपके अधार कार्ड से जो mobile नमबर रजिस्टर होगा उस पर OTP जाएगी उस OTP का आप यहां पर फिल करेंगे login बटन पर क्लिक करेंगे आप जैसे login बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का option आ जाएगा आप document update हो जाएगा प्लस आपके अधार कार्ड में जो detail आपकी पहले से थी वह detail रहेगी वह change नहीं होगी हम change के लिए नहीं बता रहें इसमें भी यह mention किया गया है अब आपको बस next बटन पर क्लिक करना है इसके बाद दोबारा से next पर क्लिक करेंगे आप जैसे next पर क्लिक करें आप जैसे next पर क्लिक करेंगे आप यहां पर देख सकते हैं guideline for uploading document का option आगया अब आपको जो document आप upload करेंगे उसकी size जो है टू यंबिस से ज्यादा नहीं होने चाहिए आप normally photo यहां पर क्लिक करेंगे तो टू यंबिस ज्यादा नहीं जाएगा और यहां पर देखिए उसका जो format document आप जब upload करेंगे तो उसका format क्या है JPEG या फिर PNG format या फिर PDF में आपका होना चाहिए अब नीचे आएंगे हम इसमें देखिए please upload proof आप identity या नहीं कि ID proof में हमें कौन सा document देना है आप simply इस पर click करेंगे तो यहां पर आपके सामने सभी documents आ जाएंगे जिसको आप ID proof में दे सकते हैं आपके पास इसमें जो भी document होगा आप उसको लगा सकते हैं देखिए हमारे पास pen card है आप है pen card भी दे सकते हैं अब देखिए marriage certificate है Indian passport है आपके पास कोई और भी government ID होगी आप उसको लगा सकते हैं बाकि ओटर ID card है आप ओटर ID card दे सकते हैं ST, SC, OBC certificate environment state आप उसको लगा सकते हैं रासन कार्ड लगा सकते हैं तो ID proof में आपके पास जो भी होगा आप उसको select करेंगे था हम यहाँ पर pen card select करेंगे और आप OK बटन पर click करेंगे अब देखिए 2M भी ज्यादा नहीं होना चाहिए अब इसमें upload करने के लिए आप यहाँ view detail या upload document इस पर click करेंगे इसके बाद continue to upload दोबारा से click करेंगे और आपकी जो है गैलरी open हो जाएगे तो आप यहाँ पर जहां कहीं भी pen card अपना रखे रहेंगे उसको आप select करेंगे open पर click करेंगे इसके बाद आप देखेंगे आपका document इसमें upload हो जागे यहाँ इस तरह से आगया और यहां से address group में concert document आप देना चाहते हैं इस लिस्ट में से आप जो उसको select करेंगे जैसे कि STSC OBC certificate इस certificate क्या होती जो हमारी जो cast certificate होती है तो इसमें काम कर जाती है cast यानी की जाती परमाणपत्र है और यहाँ पर जो domicile certificate है वो हमारा निवास परमाणपत्र हो जाता है तो id group के लिए हम cast यानी जाती परमाणपत्र को लगा सकते हैं और यहाँ पर address group में हम निवास परमाणपत्र को लगा सकते हैं तो हम यहाँ पर इसको select करेंगे और इस से next पर click करेंगे आप हैं पर देखेंगे बदा जा रहा है please confirm your demography details in the document यानि कि आप जो document upload कर रहे हैं उस document में आपके अधार card में जो detail है वो उने detail match होनी चाहिए हमारा सब सहीध हम okay button पर click करेंगे आप जैसे okay के बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए एक नया इंटरफेस आएगा फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारे सामने इस तरह का ओप्सन आएगा डिये रेजिडेंस दिस सर्वीज इस फ्री आप कॉस्ट यहां पर डेट आ गया अब आपको लास्ट इस्टेप में क्या कर आपको क्या करना बस इतना इपको करके बस यहां पर जाई से अपई बटन पर क्लिक करेंगे आपका जो रुक्षिस चेली जाएगी और आपका जो डॉक्मेंट अपडेट हो जाएगा आपका आधार काड वैलीडिटी मानने हो जाएगी सफरेंड बस यही प्रोस्यस है अगर आपको इसमें कोई confusion है तो आप हमसे Kevin पूछ सकते हैं हम आपकी पूरी help करेंगे